हाय एवरीवन, आज बनाएंगे ये बिना एग्स और बिना Oven के बना हुआ चॉकलेटी chocolate truffle Dora Cake. इसे बनाने में ना आपको मैक्सिमम बस कुछ सेकंड्स लगेंगे और आपका ये यमी सा Dora Cake तैयार हो जाएगा, और वो भी घर के रेगुलर पैन में। तो बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है। सॉफ्ट स्पॉन्जी केक के साथ चॉकलेट ट्रफल आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए फटाफट से इसे शुरू कर लेंगे, और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो इस चॉकलेटी Dora Cake को बनाने के लिए सबसे पहले इसका बैटर बना लेंगे, जिसके लिए एक बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें डालेंगे 1 कप Maida. आप चाहो तो इसे गेहूं के आटे के साथ भी बना सकते हो। और साथ में डालेंगे आधा कप पिसी हुई चीनी, एक चौथाई कप Cocoa Powder और साथ में ना एक छोटा सैशे में कॉफ़ी पाउडर ऐड कर रही हूँ। थोड़ी सी कॉफ़ी चॉकलेट के फ्लेवर को एनहेंस करेगी, वैसे आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। और साथ में जाएगा एक चौथाई कप Milk Powder. किसी भी ब्रांड का Milk Powder या डेयरी वाइटनर यूज़ कर सकते हो आप, इससे एक अच्छा सा क्रीमीनेस आएगी इसमें। और फिर इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच मीठा सोडा यानी कि Baking Soda, जिसे हम खाने वाला सोडा भी बोलते हैं, और एक पिंच इसमें नमक डाल देंगे। तो इन सारे ड्राई Ingredients को हमें छान लेना है। छानने से ना अगर इसमें कोई भी लम्स होंगे तो वो निकल जाएंगे। और इसे छानने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच शहद। शहद डालने से Dora Cake बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, बट हाँ अगर आपके पास ना हो तो इस स्टेप को आप स्किप भी कर सकते हो। और फिर इसमें जाएगा दूध, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये 1 कप दूध लिया है। ये नॉर्मल उबला हुआ दूध है जो अभी रूम टेम्परेचर के ऊपर है। तो इसे थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड कर लेना है और इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। मैं विस्क ही यूज़ कर रही हूँ इसे मिक्स करने के लिए। तो मैंने इसे मिक्स कर लिया है और हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। और इसमें जो 1 कप दूध मैंने लिया था ना, उसमें से 1 चम्मच दूध बच गया है। तो दूध की जो क्वांटिटी है ये आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, मैदे के ऊपर भी डिपेंड करती है दूध की क्वांटिटी। तो बैटर की कंसिस्टेंसी चेक कराती हूँ मैं आपको। तो आप देख रहे हो कि फ्लोइंग बैटर है ये। तो इस बैटर को जब हम डालेंगे ना तो आप देख रहे हो कि अपने आप से ही गिर रहा है और अपने आप से ही फैलता जाएगा ये। तो ऐसा बैटर चाहिए हमें। तो अब हम इस बैटर से बनाएंगे अपने Dora Cake. और सारे Dora Cake एक ही साइज़ के बने तो उसके लिए कोई भी ना एक कप या कड़छी सेट कर लो आप। मैंने यहाँ पे ये एक चौथाई कप का जो मेजरिंग कप आता है ना वो यूज़ किया है और इसी से ही सारे Dora Cake बनाएंगे। तो इस Dora Cake को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक नॉन स्टिक पैन, जिसमें हमें डालना है एक छोटा चम्मच इतना तेल। बस इतना सा ही तेल डालेंगे। और फिर एक टिश्यू पेपर लेकर ना इस तेल को पूरे पैन में अच्छे से फैला लेंगे। और ये मान लीजिए कि टिश्यू पेपर से हमें इस पूरे ऑयल को बस पोंछ देना है। तो बस पैन को एक बार ग्रीस किया और सारा तेल हमने निकाल दिया है। और इसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और इसमें हम अपना ये बैटर डालेंगे। तो बैटर को मैंने एक चौथाई कप में भर लिया है और बैटर को ना हमें पैन के बस सेंटर में डालना है, ये अपने आप ही साइड्स पे फैलता जाएगा।
तो इस तरह से ये बैटर डालने के बाद ना अब हम पैन को ऊपर से कवर कर देंगे और इसे बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर ना तकरीबन 50 टू 60 सेकेंड्स तक सेक लेंगे। ये जो टाइमिंग्स हैं ये आपकी पैन की थिकनेस और फ्लेम के ऊपर डिपेंड करेंगी। तो मुझे इसे रखे हुए तकरीबन 50 सेकेंड्स हुए हैं। अब हम इसे एक बार चेक करेंगे। तो आप देख रहे हो कि इसके ऊपर की सरफेस की तरफ काफ़ी सारे बबल्स आ गए हैं और अगर आप इसे स्पेचुला से टच करोगे ना नीचे से तो आपको पता चलेगा कि ये पैन को भी बड़े आराम से छोड़ रहा है। तो हमें इसे इतना सेक लेना है और मुझे 50 सेकेंड्स लगे हैं। तो इसके बाद अब बहुत ही आसानी से ये पैन से अलग हो चुका है। हल्का हल्का सा स्पेचुला को नीचे से पहले चला लेंगे और फिर हम इसे पलट लेंगे। आप देख रहे हो कि कितना यमी लग रहा है इसका ये टेक्सचर ऊपर से। और इसके बाद अब इसी तरह से लो फ्लेम के ऊपर हम इसे सिर्फ 20 सेकंड्स तक सेक लेंगे ताकि नीचे की साइड से भी ये सिक जाए और अब की बार इसे ऊपर से ढकना नहीं है। तो सिर्फ 20 सेकेंड्स हुए हैं। अब हम इसे एक बार फ्लिप करके मैं आपको इसके नीचे का टेक्सचर चेक कराती हूँ। तो आप देख रहे हो कि कितना अच्छे से सिक गया है ये नीचे से भी। तो बस इसी के साथ हमारा ये एक Dora Cake तैयार हो गया है। इसी तरह से बाकी के केक्स को बना लेंगे। अच्छा, जब आप सेकंड, थर्ड या आगे के केक्स बनाओगे ना तो उसमें आपको टाइम और भी कम लगेगा क्योंकि अब पैन थोड़ा सा ज़्यादा गर्म हो गया है। तो मुझे अब तकरीबन 40 टू 45 सेकेंड्स लगे एक केक को, यानी कि एक साइड को सेकने के लिए। अच्छा, इसे पलटने के बाद अब आप देखोगे कि ये जो डोरा केक्स है ना ये अच्छे से फूल भी रहे हैं, तो एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनते हैं ये। तो बस मेरे ये सारे डोरा केक्स तैयार हो गए हैं। आप देख रहे हो कि कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी टेक्सचर है इसका। अच्छा, चाहो तो वैसे स्पॉन्ज को इसी तरह से भी खा सकते हो, ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत पसंद आएगी। बट क्योंकि आज हम Dora Cake बना रहे हैं तो इसके लिए ना हम दो डोरा केक्स लेंगे और इसके सेंटर में ना हमें कोई भी स्प्रेड या फिर कोई क्रीम स्टफ़ करनी है। क्योंकि मैं chocolate Truffle Dora Cakes बना रही हूँ तो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ चॉकलेट गनाश। इसकी रेसिपी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। और गनाश बनाने के बाद ना मैंने उसे 15-20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया, जिससे ये इस तरह से थोड़ा सा थिक होकर स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में आ गया है। तो काफ़ी सारा गनाश लगा देंगे और इसे ऊपर से कवर कर देंगे दूसरे Dora Cake से। तो बस इसी के साथ तैयार हो गया हमारा ये एक Dora Cake. आप देख रहे हो कि कितना यमी लग रहा है ये, एक तो सॉफ्ट स्पॉन्जी केक और साथ में ये चॉकलेट गनाश, बहुत ही ज़्यादा यमी बनना है ये।
भाई बत्तीस ये हो गई, बत्तीस दूना चौंसठ अगर हो जाऊँगा
हम्म।
तो एक बार मैं कट करके इसके अंदर का टेक्सचर चेक कराती हूँ आपको।
तो आधा तो एक रोड तो हमारा राम भगवान के आएगा,
वाओ, आप देख रहे हो कि केक कितना
हम्म।
आधे शरीर लंका में पहुँच जाएगी।
एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी और जालीदार है और सेंटर में ये ऊज़ आउट
हम्म।
फिर
होता हुआ लावा की तरह चॉकलेट गनाश बहुत ही ज़्यादा यमी बना है ये।
रामायण जी एकदम छोटा हो गए
अच्छा।
और चाहो तो इसे 10-20 सेकंड्स के लिए एक बार
आकार में,
हाँ।
माइक्रोवेव कर लो तो गनाश हल्का सा मेल्टिंग स्टेज में आ
मानो चींटी की तरह या
अच्छा।
जाएगा और भी ज़्यादा पसंद आएगा आपको।
बंदर की, नॉर्मल बंदर की तरह।
हम्म।
तो है ना एकदम इंटरेस्टिंग सी रेसिपी, तो आप भी ट्राई करिए, बच्चों से लेकर बड़ों तक ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। पिक्चर शेयर करिए मेरे साथ इन सारी रेसिपीज़ की मेरे इंस्टाग्राम पर, और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।